हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने चैनल STAND BPSC में। आज मैं फिर से लेकर आ चुका हूँ प्रीवियस ईयर का practice set. Okay, previous year का क्वेश्चन आंसर मिलेगा आपको, क्वेश्चन मिलेंगे, उसका मैं फुल एनालिसिस करवाऊंगा। ओके, एनालिसिस के साथ हम लोग समझेंगे और करेंगे, और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप देख सकते हैं प्रीवियस ईयर सॉल्व पेपर जो है कोर्ट बिहार सिविल कोर्ट का सत्रह सात दो हज़ार सोलह का पेपर है। ओके, कितना इंपॉर्टेंट है आप देख लीजिए। ओके, दो हज़ार सोलह का पेपर है। और हिंदी हम लोग क्या क्या करेंगे इसमें, हिंदी करेंगे, ओके, और क्या कर लेंगे, इंग्लिश। ओके, इंग्लिश कर लेंगे। ओके, तो हिंदी और इंग्लिश बहुत इंपॉर्टेंट है, कर लेंगे। और मैथ हम अलग से करवा रहे हैं। ओके, तो इसका मैथ आप अलग से आठ बजे आपको मिलेगा, वहाँ से करेंगे। और ये सेट रोज़ जो होता है शाम को पाँच बजे आप जुड़ेंगे STAND BPSC के चैनल पर, सब्सक्राइब कर लेंगे। आधे घंटे तीस मिनट पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा जितना। और इससे पहले देखिए सत्तासी वीडियो सिर्फ मैंने बिहार सिविल कोर्ट का स्पेशल करवाया है। ओके, उसका डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मैं दे दूंगा। ओके, वहां से आप सारा वीडियो देख सकते हैं। ओके, बिहार सिविल कोर्ट का आपको सत्तासी वीडियो मिलेगा, सभी के लिए, PEON के लिए, CLERK के लिए, STENO के लिए और कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए। ओके, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओके फ्रेंड, तो चलिए हम लोग आज का प्रैक्टिस सेट शुरू करते हैं। ओके, जो जीके जीएस है PEON में नहीं पूछा जाएगा। ओके, तो PEON वाले नहीं देखेंगे, इसे हम लास्ट में करवाएंगे जो होंगे। ओके, चलिए इंग्लिश का पेपर देखिए, देखते हैं प्रीवियस ईयर दो हज़ार सोलह में पूछा गया है। In the following question out of the four alternating choose the one which can be substitute for the given word और sentence. Okay, that which lasts for a short time. Okay, that which last for a short time. चार ऑप्शन है, इसमें से बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। ओके, क्या होगा राइट आंसर? देखिए, यानी ये बोल रहा है क्या, बहुत कम समय के लिए प्रयोग होने वाला। ओके, जो बहुत कम समय के लिए प्रयोग हो। ओके, तो देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा, ट्रांजिस्टोरी। ओके, सी हो जाएगा राइट आंसर। क्यों होगा? क्योंकि इसका जो प्रयोग होता है ये बहुत ही कम समय के लिए, यानी क्षणिक समय के लिए बोलते हैं। ओके, इसलिए सी राइट आंसर होगा। और बाकी जो रोटेटरी है, रोटेटरी का नहीं होगा क्योंकि इसका प्रयोग होता है किसी केंद्र पर घूमने वाले के सेंस में, जो सेंटर पर प्रयोग होता है। ओके, और यहाँ पर देखिए रिपोजिटरी है, इसका प्रयोग इसलिए यहाँ पर नहीं होगा क्योंकि इसका मतलब होता है कोष या भंडार। ओके, इस सेंस में, और रेगुलर है तो नियमित, तो खैर ये तो अलग ही है। ओके, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। ओके, आगे देखिए, आगे है a person who believe in total abolition of war. Okay, क्या होगा इसमें से राइट आंसर? देखिए सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। ओके, आपको क्या करना है, इसमें पूछ रहा है पासी, यानी एबोल्यूशन ऑफ वार कहने का मतलब है कि ऐसा युद्ध जिसे पूरा अमन शांति ना हो, पूरा बर्बाद हो जाए, उस सेंस में बोलते हैं। ओके, तो आपके चाहने के न मुताबिक हो तो क्या अमन पसंद, ओके, मतलब पसंद नहीं है, जो युद्ध हो रहा है उसे किसी को थोड़े ना पसंद आएगा, क्षति होगा, तो पासिफिस्ट होता है। ओके, उसका मतलब जो क्या पसंद ना हो, ओके, उस सेंस में बोलते हैं। और देखिए, और यहाँ पर दिया है सोशलिस्ट। ओके, तो इसका मतलब होता है समाजवादी, तो खैर इसका तो यहाँ पर उसे कोई मतलब ही नहीं है। ओके, और यहाँ पर दिया है और क्या फैसिस्ट दिया है। ओके, डी नंबर में देखिए तो ये फांसीवादी होता है इसका मतलब। ओके, और क्या दिया है, ये कम्युनिस्ट दिया है, तो आपको पता है कम्युनिस्ट यानी मार्क्सवादी को बोलते हैं, तो खैर यहाँ पर राइट आंसर ये होगा। ओके, राइट आंसर ये हो जाएगा, जिन लोगों ने ये कमेंट किया उनका बिल्कुल सही है। ओके, आगे देखिए, आगे क्वेश्चन है ready to believe anything, ready to believe anything, चार ऑप्शन दिया है, इसमें से राइट आंसर क्या होना चाहिए। देखिए क्वेश्चन पूछ रहा है कि ऐसा चीज़ जिस पर आंख बंद कर विश्वास किया जा सके। ओके, किसी भी चीज़ कुछ भी बोले उस पर आप विश्वास कर लीजिए, उस सेंस में आपको बताना है। ओके, समझ गए। तो कहने का मतलब है कि इसमें देखिए कि कौन सा ऑप्शन जो है उसका मतलब विश्वास यानी आंख बंद कर विश्वास किया जा सके, उस पर कौन सा सेंटेंस हो, कौन सा वर्ड होगा। ए नंबर में देखिए आप क्या दिया है, क्रेडलस। ओके, क्या दिया है, क्रेडलस, मतलब कहने का मतलब है कि आप इस पर आंख बंद कर भरोसा कर सकते हैं, सहज विश्वासी जिसको बोलते हैं। ओके, तो राइट आंसर ये हो जाएगा। और बाकी जो ऑप्शन है इसका प्रयोग इसलिए नहीं होगा, देखिए इनक्रेडिबल है तो इनक्रेडिबल का मतलब होता है अविश्वसनीय। ओके, क्रेडिबल है तो इसका मतलब क्या होता है, जिस पर विश्वास किया जा सके। ओके, और देखिए इनक्रेडुलस है तो ये अविश्वासी बोलते हैं। ओके, ओ यू एस होगा तो ये अविश्वासवासी हो जाएगा। ओके, तो इस तरह राइट आंसर आपका क्या होगा, सिर्फ ए होगा। ओके, आगे देखिए फाइंड दी मिसपेल्ड वर्ड, इसमें आपको बताना है कि कौन सा जो शब्द है वो मिसपेल्ड वर्ड है। ओके, तो देखिए एरडोस देखिए कहाँ पर लिखा हुआ है, बी नंबर में देखिए एरडोस। ओके, इसको छोड़कर बाकी जो तीनों ऑप्शन है ए सी डी ये सब सही है, सबका स्पेलिंग सही है। एरोडोस का स्पेलिंग आपको पता है कि ऐसा नहीं होता है, एरोडोस का जो स्पेलिंग होता है ए होता है, ओके, आर होता है, डी होता है, यू होता है, ओ यू एस होता है। ओके, तो इस तरह ये होगा, ये गलत है। ओके, तो बी नंबर जो है ये गलत है। ओके, आगे देखिए a person who dash on his own effort has the best chance to win. Okay, इसमें से बताना है आपको कि सही शब्द इसमें से क्या होगा। ओके, जिस पर हम क्या करें, ए पर्सन जिस पर आप क्या करेंगे भाई, नाम से ही पता चल रहा है जिस पर भरोसा किया जा सके। ओके, यानी रियली के साथ जब भी हमेशा प्रयोग होगा क्या होगा, ऑन या ओपन का प्रयोग करेंगे, ऑन या ओपन का। ओके, लेकिन यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिया है वो अलग दिया है। ओके, यानी रिलाइज के सेंस में, रिलाइज बोलते हैं विश्वास या भरोसा के सेंस में, इसलिए राइट आंसर ये हो जाएगा दोस्तों। ओके, आगे देखिए, आगे देखते हैं क्या क्या दिया हुआ है। देखिए आगे का क्वेश्चन रहा आपके डिस्प्ले पर, all the applicant dash and result will announced next week. Okay, are to be ranked, are to rank, ranking, rank. इसमें से क्या होना चाहिए राइट आंसर? देखिए रिक्त स्थान पर सिर्फ नाउन का प्रयोग करना होगा, क्योंकि रिक्त स्थान के ठीक पहले के नाउन के साथ एपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग किया जाता है, आपको पता है ना। तो नियम के अनुसार दो नाउन को एपोस्ट्रोफी एस से जोड़ा जाता है, इसलिए हमारा सही जो ऑप्शन होगा वो सी हो जाएगा, rank. Okay, right answer C हो जाएगा। ओके, आगे देखिए फिफ्टी सेवन नंबर देखिए, फाइंड द मिसपेल्ड वर्ड। इसमें आपको मिसपेल्ड वर्ड बताना है। ओके, तो देखिए यहाँ पर देखेंगे तो आप देखिए, चलिए कमेंट कीजिए, आप लोग जानते हैं तो। देखिए इनिमीज जो है, इनिमीज डी नंबर में देखिए, ओके, इसके स्थान पर इनिमीज होगा, वाई के स्थान पर आई ई एस जोड़ेंगे। क्यों? क्योंकि इसका मतलब क्या होता है, शत्रु या बैरी। ओके, तो ये सही होगा। ओके, लेकिन यहाँ पर ये गलत है। ओके, वाई के बाद हम एस नहीं लगाते हैं, आई ई एस का प्रयोग करते हैं। ओके, तो इसलिए राइट आंसर डी होगा। ओके, आगे देखिए फाइंड द मिसपेल्ड वर्ड, इसमें आपको मिसपेल्ड वर्ड बताना है। ओके, इसमें ही बताइए कि कौन सा सही होगा। ओके, देखिए ये ऊपर वाले का ऑर्थोडॉक्स दिया है, तो इसका मतलब होता है कट्टरपंथी। ओके, ऑर्थोडॉक्स का मतलब होता है कट्टरपंथी। ओके, और यूफोरिया दिया है यहाँ पर बी नंबर में यूफोरिया, इसका मतलब होता है परमानंद। ओके, और यहाँ पर दिया है यूटिलिटेरियन। ओके, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब उपयोगितावादी के सेंस में बोलते हैं। ओके, सबका वर्ड मीनिंग भी आप नोट करते चलेंगे। ओके, आगे देखिए इसमें हमको क्या पहचाना था 58 नंबर में कि कौन सा मिसपेल्ट वाला है। ओके, तो आप ए नंबर में देखिए ओसोफैक्स जो होता है इसका मतलब होता है ग्रास नली। ओके, लेकिन यहाँ पर मिस्टेक किया हुआ है। ओके, ये स्पेलिंग इसमें सुधार करना पड़ेगा क्योंकि ये गलत है। ओके, और बाकी का मीनिंग देखिए, हार्ट में सबको पता है दिल होता है। ओके, स्पाइन में पता होता है, आपको पता है कि स्पाइन, स्पाइनल कॉर्ड जिसको बोलते हैं, रीढ़ की हड्डी, यहाँ पर शॉर्ट में दिया ओके, एक होता है डाई, डायफ्राम, क्या दिया है, डायफ्रैग, डायफ्रैग दिया है। ओके, डायफ्राम बोलते हैं जिसको, यहाँ पर क्या होता है जी साइलेंट होता है। ओके, तो ये सब हो गया। ओके, इस तरह, लेकिन राइट आंसर क्या होगा आपका, ए हो जाएगा। ओके, समझ गए। आगे देखिए आगे क्या दिया हुआ है, आगे दिया हुआ है she is beautiful dash brave, she is beautiful dash brave. देखिए ब्यूटीफुल सुंदरता के सेंस में प्रयोग करते हैं, ओके, जो सुंदर होता है और जो बहादुर भी होते हैं, ओके। दोनों शब्दों के हम सकारात्मक रूप से प्रयोग करेंगे क्योंकि इनके बीच में एंड जोड़ा जाएगा तभी ना होगा ब्यूटीफुल एंड ब्रेव, ओके। तो एंड होगा तो राइट आंसर डी हो जाएगा हमारा, ओके। समझ गए, इसमें कुछ नहीं है, ओके। आगे देखिए, all the decision dash are likely to be taken by consensus, okay, consensus. तो देखिए सही शब्द है हाउएवर, इसमें सही शब्द हाउएवर होगा। क्यों होगा, आपको पता है कि इसका प्रयोग हम करते हैं तो भी या फिर भी या यथापि के सेंस में, तो भी, तो भी होगा फिर भी होगा, तो उस सेंस में इसका प्रयोग करेंगे। और इस शब्द का प्रयोग अभी कहीं गई बात के साथ कुछ और कहने के लिए किया जाता है, अभी जो कुछ बोलता है उसके लिए हम प्रयोग करते हैं, ओके, समझ गए। तो राइट आंसर बी हो जाएगा हमारा। आगे देखिए, the old man could not remember where he dash his money, okay. कहने का मतलब है कि देखिए इस तरह का जब भी सेंटेंस मिलेगा आप क्या करेंगे, वाक्य में दो क्लॉज होते हैं, आपको पता होता है कोई भी वाक्य होगा तो उसमें दो क्लॉज मिलेंगे, ओके। प्रथम क्लॉज में अगर इस तरह का मिलेगा तो क्या करेंगे, कुड का प्रयोग, कुड का प्रयोग यानी C O U L D, okay, could बोलते हैं इसको, ओके, प्रयोग करेंगे, ओके। और वाक्य को किस में रखेंगे, पास्ट में हम रखेंगे, ओके, पास्ट में रखेंगे वाक्य को, ओके, समझ रहे हैं। इसलिए दूसरा क्लॉज जो होगा वो भी किस में होना चाहिए, पास्ट में होना चाहिए। क्लॉज जब दो क्लॉज रहेंगे तो इतना रखिएगा, वाक्य जो होगा वो दोनों पास्ट में होगा, यानी ऐसा एकमात्र विकल्प जो होगा वो हैड के सेंस में प्रयोग किया जाएगा, ओके, हैड डिपॉजिटेड, ओके। तो क्या हो जाएगा, ए नंबर में देखिए दिया हुआ है तो राइट आंसर ये हो जाएगा, ओके। आगे देखिए, आगे देखते हैं आगे क्या दिया है, she had frequent toothaches so she decided to dash, okay. इसमें क्या होगा आपको देखिए इस तरह का सेंटेंस मिलेगा डिसाइडेड टू, तो ये किसमें है भाई, पास्ट में तो है ही, और पास्ट में आपको पता है कि भी वन का प्रयोग होता है, ओके, यानी डिसाइडेड टू, ओके, यहाँ पर जो दिया है डिसाइडेड टू, ओके, प्लस किस में है, भी वन का प्रयोग हुआ है, ओके। तो दूसरा खंड हम कैसे लिखेंगे, so she decided to remove her teeth, okay. So कैसे लिखेंगे, सो लिख देते हैं हम, so she decided to remove हर क्या हो जाएगा? तीर्थ। ओके, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? राइट आंसर हो जाएगा D. Okay, D right answer हो जाएगा। ओके, आगे देखिए, आगे है at one time mister Ram dash this super market. Okay, इसमें क्या करना है, देखिए एट वन टाइम पास्ट को रेफर करने वाला एडवर्ब ऑफ टाइम है। ओके, क्या है? Adverb of time. Okay, add adverb of time है। ओके, समझ गए, चूँकि एट वन टाइम पास्ट को रेफर करने वाला एडवर्ब ऑफ टाइम है, जिसके साथ हम किसका प्रयोग करेंगे? We to का वर्ब का दूसरा रूप प्रयोग होगा, जो क्या होगा? O W N E D, owned, owned के रूप में प्रयोग होगा। इसलिए यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर सी हो जाएगा। ओके, आगे देखिए, आगे देखते हैं क्या दिया हुआ है। आगे देखिए, इसके बाद दिया है in the following question out of the four alternative choose the one which best express the opposite meaning of the word given in capital letter. Okay, तो आपको क्या करना है, बताना है इसमें से कि कैपिटल लेटर में जो दिया है इसमें चुन कर आपको बताना है। ओके, देखिए रिपल दिया है 64 में रिपल, इसका मतलब हम बता देते हैं रिपल मीन्स क्या होता है, हटाना। ओके, हटाना। ओके, रिपल मीन्स हटाना हो गया। ओके, या हम इसको त्यागना भी बोल सकते हैं, उसी के सेंस में हुआ ना त्यागना। ओके, तो रिपल मीन्स हटाना हो गया। अब चलिए बताइए कि इसका अपोजिट क्या होना चाहिए, तो अपोजिट भाई क्या हो जाएगा, अट्रैक्ट हो जाएगा, बी राइट आंसर हो जाएगा। ओके, उसके बाद क्या है, अप्लाइंग, पैंसठ नंबर में है अप्लाइंग। ओके, तो आपको पता है अप्लाइंग, सॉरी अप्लाइंग नहीं लिखा हुआ है, सॉरी माफ़ कीजिएगा, एक इसको हम क्या पढ़ेंगे, अपेलिंग पढ़ेंगे। ओके, अपेलिंग। ओके, इसका मतलब होता है डरावना। ओके, डरावना पढ़ते हैं। ओके, डरावना है। ओके, तो इसका अपोजिट क्या होगा, आपको पता है डरावना यानी संतावना देना। ओके, तो संतावना को इंग्लिश में हम क्या बोलते हैं भाई, यानी कंसोलिंग बोलते हैं। ओके, राइट आंसर सी हो जाएगा। ओके, आगे देखिए पैसिफाई दिया है, पैसिफाई। ओके, देखिए पैसिफाई का मतलब क्या होता है, शांत करना, शांत करना। ओके, तो देखिए पैसिफाई बोले तो शांत करना, इसका अपोजिट क्या होगा, जो काफ़ी क्रोधित हो यानी इनरेज बोलते हैं उसको। ओके, क्या हो जाएगा, यानी राइट आंसर सी हो जाएगा। ओके, आगे देखिए, आगे देखते हैं। उसके बाद है in the following question out of the four alternative choose the one which best express meaning of the. Okay, देखिए उसके बाद यह है बैक नोट, बैकऑन दिया है। ओके, क्या पढ़ेंगे इसको, देखिए इंग्लिश में लिखा कुछ और रहता है लेकिन हम उच्चारण कुछ और करते हैं। ओके, तो क्या दिया है, बैक नोट। ओके, यानी इसका मतलब होता है इशारा करना, इशारा करना। ओके, तो कहने का मतलब है कि बेस्ट एक्सप्रेस क्या हो रहा है यहाँ पर, हमारा कॉल्ड हो रहा है। ओके, राइट आंसर सी, यानी बुलाने के सेंस में। ओके, आगे देखिए, ऑब्स्टिनेट दिया है, ऑब्स्टिनेट। ओके, कहने का मतलब है, इसका मतलब होता है जिद्दी, जिद्दी के सेंस में प्रयोग किया जाता है। ओके, तो इसका बेस्ट एक्सप्रेस शब्द क्या होगा, स्टबर्न हो जाएगा। ओके, डी हो जाएगा। इसका मतलब क्या होता है, जिद्दी। ओके, इसका भी मतलब जिद्दी होता है। ओके, उसके बाद देखिए डेक्रॉप क्या दिया है, क्या लिखा है, लिखा हुआ है डिक्रिप्टेड लिखा है। ओके, डिक्रिप्टेड। ओके, तो इसका मतलब क्या होता है, डिक्रिप्टेड क्या होता है, चलिए बताइए लोग कमेंट कीजिए, इसका मतलब क्या होता है, डिक्रेपिट्यूड क्या होता है, डिक्रेपिट्यूड मीन्स क्या होता है, डिक्रेपिट्यूड आप लोग कमेंट कर सकते हैं वर्ड मीनिंग पता है तो। ओके, देखिए हम बता देते हैं, डिक्रेपिट्यूड का मतलब होता है कि दुर्बल व्यक्ति जो कमज़ोर होता है, देखते होंगे कभी-कभी जो कमज़ोर लोग होते हैं कोई भी उसको दबा देता है। ओके, तो यानी कमज़ोर के सेंस में डिक्रेपिट्यूड बोलते हैं। ओके, कमज़ोर के सेंस में। लेकिन यहाँ पर क्या होगा भाई, इसके जैसा जो एक्सप्रेस भाव उत्पन्न करे यानी फीबलेनेस। ओके, देखिए फीबलेनेस जो दिया है बी नंबर में, इसका मतलब कमजोर या दुर्बलता होता है, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा। देखिए क्राउड मीन्स भीड़ होता है जो लिखा है, डिजीज मीन्स बीमारी होता है डी नंबर में। ओके, याद रखेंगे इसे भी। आगे देखिए, are you really desirous visiting Japan, कहने का मतलब है आपकी इच्छा है क्या जापान भ्रमण करने की। ओके, वास्तव में तो उस सेंस में बोल रहा है। तो देखिए डिजायरस जब भी इस तरह का वर्ड आएगा इसके साथ हमेशा ऑफ का प्रयोग होता है, तो सिंपल है, सी हो जाएगा राइट आंसर। ओके, आगे देखिए, the sky is overcast, we dash the storm will soon burst. Okay, तो क्या करना है इसमें सही शब्द क्या लेना होगा, देखिए एक्स-, एक्सपेक्ट लेना होगा यहाँ पर, एक्स-, एक्सपेक्ट। ओके, क्यों लेना होगा समझिए, इसका प्रयोग टू थिंक, ओके, और बिलीव that somebody या समथिंग will come और that something will happen. Okay, इस सेंस में प्रयोग करते हैं। ओके, तो हमारा राइट आंसर बी हो जाएगा। ओके, इंग्लिश पर थोड़ा सा कमांड होगा वर्ड का तो आप लोग आसानी से पकड़ सकते हैं। ओके, आगे देखिए, the candidates expedition was dash for its brevity and clarity. Okay, तो क्या करना है इसमें, यानी जो सही शब्द है क्या हो जाएगा इसमें, जो फिल इन द ब्लैंक्स है क्या भरेंगे आप। तो देखिए कहने का मतलब है हमारा इसमें से रिमार्केबल होगा। क्यों होगा? क्योंकि इसका हम प्रयोग करते हैं असाधारण या सडनली के सेंस में, यानी आश्चर्यजनक के सेंस में। ओके, ओके, तो राइट आंसर सी हो जाएगा हमारा। ओके, आगे देखिए, आगे ऊपर क्या लिखा है, in the following question four alternative are given. Okay, और the item phrase in bold in the sentence, choose the alternative which best express the meaning of the item phrase. Okay, तो देखिए इसमें दिया है कि the king had been made to eat humble humble plea. Okay, तो कहने का मतलब है इसका प्रयोग हम लोग नाक रगड़ने के सेंस में प्रयोग करते हैं। नाक रगड़ना, नाक रगड़ना का मतलब क्या होता है, यानी माफ़ी मांगना। ओके, जो गलती कर देता है उस सेंस में इसका प्रयोग, तो हम इसको ऐसे बोलेंगे to have to apologise. Okay, to have to apologise, तो राइट आंसर बी हो जाएगा। ओके, आगे देखिए, the saint's life was an open book. Okay, कहने का मतलब है खुली किताब जिसको बोलते हैं, खुली किताब, ये सब मुहावरा है। ओके, इसको हम कैसे बोलेंगे, one that held no secrets, one that held no secrets. Okay, तो ये राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी नंबर हो जाएगा। ओके, डी नंबर में है। Okay, he has very nice manner but you would better take what he say with a grain of salt. Okay, तो इसमें से बताना है आपको कि राइट आंसर क्या होगा। अब आप लोग कमेंट कीजिए, जानते हैं तो हम आंसर बता देते हैं कि इसका राइट आंसर क्या होगा। ओके, देखिए जो सेंटेंस दिया है तो इसके according with a grain of salt कहने का मतलब है संदेह आस्पद, संदेह, संदेहात्मक होता है ना, उस रूप में प्रयोग करते हैं। तो इसका मतलब क्या होता है, without wholly believing, without wholly believing. Okay, तो राइट आंसर ये हो जाएगा। ओके, तो देखिए फ्रेंड हमारा क्या हुआ, इंग्लिश कंप्लीट हो गया। ओके, इंग्लिश हम लोग कंप्लीट कर लिए जो इंग्लिश पूछा था हमारा। ओके, प्रीवियस ईयर का 2016 का क्वेश्चन था। अब हम लोग हिंदी करेंगे। ओके, देखिए निम्नलिखित प्रत्येक चार विकल्प में से क्या करना है, बेमेल असंगत शब्द चिन्हित कीजिए। ओके, थर्टी सेवेंटी सिक्स में देखिए क्या दिया है, शारीरिक, अधि, दैहिक, मानसिक। इसमें बताना है, देखिए दिए गए विकल्प, चलिए कमेंट कीजिए आप लोग की क्या राइट आंसर होगा। ओके, हम बताते हैं आंसर। देखिए दिए गए विकल्प में अधि जो है, अधि यहाँ बी नंबर में। ओके, देखिए इसका मतलब होता है असंगत, ये असंगत है, सबसे अलग है। ओके, देखिए शारीरिक, दैहिक और मानसिक ये संगत शब्द शब्द है। ओके, यह मनुष्य के शारीरिक या मन से संबंधित विशेषण है। शारीरिक, दैहिक तथा मानसिक इक प्रत्यय से बना है। किससे? इक प्रत्यय से बना है। ओके, समझ रहे हैं ना, इक प्रत्यय से बना है। शरीर प्लस इक शारीरिक। ओके, दय देह प्लस इक दैहिक, मानसिक मतलब मानस से है। ओके, लेकिन अधि जो है ये उपसर्ग से निर्मित है। अधिकार, अधिपत हो गया, अधिनायक हो गया, अधिगम हो गया, समझ रहे हैं? बस कंसेप्ट क्लियर कर कर चलना है हम लोग को। ओके, आगे देखिए सेवेंटी सेवन में इसमें दिया मस्तिष्क, सिर, शीशा और शीर्ष। ओके, इसमें से क्या राइट आंसर होगा? देखिए कहने का मतलब है जो हमारे विकल्प दिया है, ओके, जो शीर्ष शब्द को आप ध्यान से देखिए, शीर्ष शब्द जो है इसमें ये असंगत है, क्यों है समझिए, बताते हैं। मस्तिष्क, सिर और शीश या माथा, ये किसका है? परिभाषित शब्द है माथा का। ओके, लेकिन शीर्ष का अर्थ होता है प्रमुख या प्रधान या श्रेष्ठ। ओके, तो समझ गए क्यों होगा। आगे देखिए, उसके बाद है कठिनाई, जटिलता, खेद, समस्या, इसमें से कौन सा अलग होगा जो बेमेल हो। ओके, तो देखिए आप कमेंट कीजिए आप लोग की क्या राइट आंसर होगा। देखिए अगर हम बात करें खेद शब्द का, सी नंबर में देखिए खेद का, तो खेद हमारा असंगत है, बेमेल है। ओके, यानी और ऑप्शन देखिए, कठिनाई दिया है, जटिल जटिलता दिया है, समस्या दिया है, ये क्या है? सब संगत है, एक दूसरे से संगत है। ओके, यह नकारात्मक शब्द है, जबकि खेद जो है एक दुख को भाव उत्पन्न कर रहा है, दुख की बात कर रहा है। ओके, हमें खेद है यानी हमें दुख है कि कोई कांड हो जाता है, कोई घटना घट जाता है उस सेंस में, तो खेद का परिभाषी क्या हो जाएगा? अफसोस, दुख, गम, व्यथा, पछतावा, शोक। ओके, लेकिन वाक्य में प्रयोग जो होगा आपकी समस्या के बारे में सुनकर मुझे खेद है, ये ऐसे बोलेंगे हम। ओके, लेकिन हमारे यहाँ राइट आंसर सी हो जाएगा। ओके, खेद। आगे देखिए, आगे है पर्यायवाची शब्द को छांटना है। ओके, इसमें देखिए स्वर्ग है, तो स्वर्ग का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो देखिए स्वर्ग का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? द होता है। ओके, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। ओके, जिन लोगों ने बी कमेंट किया उनका बिल्कुल सही है। उसके बाद क्या है? भागीरथी। ओके, क्या है? भागीरथी। तो भागीरथी का पर्यायवाची शब्द क्या हो जाएगा? तो भागीरथी का पर्यायवाची शब्द गंगा होता है। ओके, गंगा, ये राइट आंसर हो जाएगा। ओके, देखिए गंगा का पर्यायवाची शब्द की बात करें तो भागीरथी होता है, देवसरिता होता है, देवनंदी, देवनंदी या सुरसरी या मंदाकिनी या जाह्नवी भी बोलते हैं। ओके, याद रखेंगे। और नदी का पूछेगा तो सरिता, दरिया, प्रवाहिनी, अपग, ये सब नदी का होता है। ओके, यमुना का पर्यायवाची पूछ देगा एग्जाम में तो क्या बोलेंगे? जमुना का ये जमुना होता है, कलंदी, कालगंगा, भनुग्या। ओके, ये सब याद रखिएगा आप। ओके, इम्पोर्टेंट है इसलिए बता दिया। आगे देखिए रात्रि दिया है, रात्रि का क्या होता है? देखिए कमेंट कीजिए आप लोग। रात्रि के पर्यायवाची शब्द की बात करें तो विभावरी होता है। क्या होता है? विभावरी। राइट आंसर सी हो जाएगा।
आपको पता है क्या होता है? विभवारी। ओके, रात्रि की बात करें तो रजनी भी मतलब होता है रात्रि, निशा भी बोलते हैं। ओके, यमनी भी बोलते हैं, त्रियामा भी बोलते हैं, विभा भी बोलते हैं। ओके, याद रखेंगे, ये सब इम्पोर्टेंट है। उसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सी भाषा संस्कृत भाषा का अपभ्रंश है? संस्कृत भाषा की अपभ्रंश है तो पाली भाषा जो है ना संस्कृत भाषा की अपभ्रंश है, तो राइट आंसर बी हो जाएगा। आगे देखते हैं क्या दिया हुआ है। आगे देखिए, आगे दिया है रामचरितमानस किस भाषा में लिखा गया है? रामचरितमानस किस भाषा में लिखा गया है? चलिए आप लोग बताइए, आसानी से बता सकते हैं। देखिए रामचरितमानस की बात करें तो ये जो लिखा गया है ये आपको पता है कि अवधी भाषा में लिखा गया है। किसमें? अवधी भाषा। और अवधी भाषा के प्रमुख ग्रंथ की बात करें तो जायसी भी है, पद्मावत भी है, अखरावट भी है, तुलसीदास दोहावली है, गीतावली है, ये सब याद रखिएगा। ओके, जो इम्पोर्टेंट है हम लोग वही देखेंगे और उसका ही एनालिसिस करेंगे। ओके, आगे देखिए, आगे क्या दिया है। नील गाय में कौन सा समास है तो मैंने पढ़ा दिया है, आप आसानी से बताएंगे, कमेंट कीजिए। इसका आंसर हम नहीं बताएंगे, ओके, क्योंकि हम बता दिए हैं। चलिए फिर भी बता देते हैं क्या होगा राइट आंसर। ये हो जाएगा कर्मधारय समास। ओके, जिन लोगों ने एक कमेंट किया है उनका बिल्कुल सही है। चलिए हम एक बार याद दिलाते हैं, कर्मधारय समास किसे कहते हैं? जिस समास में पहला पद विशेषण और अंतिम पद विशेष हो उसे कर्मधारय समास कहते हैं, और इसमें उत्तर पद प्रधान होता है। जैसे नील गाय, अभी बताया मैंने, नीली है जो गाय, काली मिर्च काली है जो मिर्च, ओके, नील कमल नीला है जो कमल, ओके, ये सब आप याद रखेंगे। ओके, आगे देखिए, चरपाई पर चादर बिछा दीजिए, वाक्य में पर कौन सा कारक है, ये भी मैंने बताया है आप लोगों को। आपने मेरा पहले का सब वीडियो देखा होगा तो आप आसानी से बता सकते हैं, आप जाकर प्ले लिस्ट में देखेंगे, सब बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, चरपाई पर चादर बिछा दीजिए, वाक्य में, वाक्य में से पर जो है ना, पर अधिकरण के लिए प्रयोग होता है, अधिकरण के लिए। ओके, किसके लिए? अधिकरण के लिए। तो राइट आंसर बी हो जाएगा। ओके, जिन लोगों ने बी कमेंट किया उनका बिल्कुल सही है। ओके, आगे देखिए, छ वर्ण किसके योग से बना है? छ वर्ण किसके योग से बना है? तो चलिए कमेंट कीजिए लोग, क्या होगा इसका। देखिए छ वर्ण जो है ये क, ओके, किससे, किस किससे बना है? ये क से बना है, ओके, और प्लस मूर्धन्य स से, इसको हम लोग छ बोलते हैं, ऐसे ऐसे बना है, योग से, दोनों के संयोग से बना है। ओके, और आपको पता है कि जो छ त्र ज्ञ और स्र ये कौन सा संयुक्त व्यंजन है, याद रखिएगा। दो व्यंजनों के संयोग से संयुक्त व्यंजन या संयुक्ताक्षर बनता है, ये सब इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे आप। ओके, आगे देखिए, आगे देखते हैं हमारा क्या सही संधि विच्छेद का विकल्प चुनना है। ओके, तो उन्नति है, उन्नति को आपको पहचानना है कि कौन सा संधि है। ओके, उन्नति में कौन सा संधि ऑप्शन दिया है, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि, स्वर्ग संधि और स्वर्ग और व्यंजन संधि। क्या राइट आंसर होगा? देखिए उन्नति में व्यंजन संधि है। ओके, इस तरह राइट आंसर ए हो जाएगा हमारा। ओके, व्यंजन संधि। आगे देखिए रेखांकित में कौन सा संधि है, रेखांकित में कौन सा शब्द है, चलिए बताइए, कमेंट कीजिए। दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, स्वर संधि। ओके, देखिए रेखांकित में दीर्घ संधि है। ओके, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा हमारा। ओके, आगे देखिए संसार में कौन सी संधि है, संसार में कौन सी संधि है, ऑप्शन है स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि। कभी कभी संधि नहीं बोलना है यार, संधि वो संधि अलग हो जाएगा, वो, वो किसको बोलते हैं, ससुर जी को बोलते हैं। ओके, संधि नहीं, संधि बोलिएगा। ओके, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा राइट आंसर, तो संसार में जो है वो व्यंजन संधि है। ओके, राइट आंसर सी हो जाएगा। ओके, आगे देखिए, आगे देखते हैं निम्नलिखित प्रत्येक शब्द के लिए उसके नीचे दिए गए विकल्प में से उपयुक्त शब्द, उपयुक्त समास को छांटना है दोस्तों। ओके, क्या किसको छांटना है, समास को। ओके, तो इसमें दिया है दासानन। ओके, क्या दिया है, दासानन। तो मैंने ये बताया है, सब बता दिया है दोस्त, देख लीजिए पढ़ाया हुआ कैसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है प्रीवियस ईयर में। कंसेप्ट क्लियर रहेगा, आसानी से आप बना दीजिएगा, गर्दा उड़ा दीजिएगा। ओके, तो चलिए बताइए आप लोग। देखिए दासानन में बहुव्रीहि समास है। ओके, क्यों होगा आपको पता है, मैंने बताया था कि जिस समस्त पद के, जिस समास के दोनों पद प्रधान हो, या कभी-कभी एक भी दिया रहता है कंफ्यूजन के लिए, या कभी-कभी दोनों दे देगा। ओके, और दोनों मिलकर एक नया क्या करेंगे, अर्थ का निर्माण करते हैं, उसे हम लोग बोलते हैं बहुव्रीहि समास। जैसे दासानंद, तो दासा क्या है, दस में से दस हो रहा है ना, ये क्या एक संज्ञा को बोध कर रहा है, संज्ञा सर्वनाम के दोनों के मिलने से एक नया शब्द बन रहा है जिसका मतलब दस मुख वाला होता है। ओके, तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। ओके, आगे देखिए पीताम्बर है, पीताम्बर क्या हो जाएगा, समझ जाए, पीताम्बर भी बहुव्रीहि समास है। ओके, सेम प्रोसेस लगाना है। ओके, समझ जाएंगे। ओके, आगे देखिए यथाशक्ति है, यथाशक्ति में कौन सा समास है, एक कमेंट कीजिए, थोड़ा सा मजा आएगा इसमें। ओके, क्या होगा इसका राइट आंसर, ऑप्शन दिया बहुव्रीहि, अवयवी भाव, कर्मधार, तत्पुरुष। ओके, तो देखिए यथाशक्ति का मतलब होता है, यथाशक्ति में अवयवी भाव है। ओके, राइट आंसर ए हो जाएगा। ओके, क्या हो जाएगा, ए। ओके, आगे देखिए चूँकि क्यों होगा बता दें, ये भी बता दें क्यों होगा अव्ययीभाव समास। तो देखिए क्यों होगा भाई, मैंने पढ़ाया था पहले आप लोगों को कि जिस समास का पहला पद जो होगा वो क्या होगा, खंड में होगा। ओके, किसमें, खंड में, तो उसे बोलेंगे। पकड़ने का ट्रिक देखिए, पहला खंड जो होगा वो प्रधान के सेंस में या पहला पद प्रधान हो, ऐसे भी बोल सकते हैं। जैसे यथाशक्ति, यथा है, ओके, यथा संभव, यथा है, प्रतिदिन प्रति है, आजम आजन्म यानी आजन्म। ओके, इस तरह आप एग्जाम्पल ले सकते हैं। ओके, तो समझ जाएंगे। ओके, आगे देखिए, आगे देखते हैं क्या क्वेश्चन दिया हुआ है। आगे है अंधे के हाथ बटेर लगना, अंधे के हाथ बटेर लगना क्या होगा, कमेंट कीजिए लोग कि इसका राइट आंसर क्या होगा। ओके, देखिए अंधे का बटेर लगना एक, एक तरह का मुहावरा हो गया। ओके, इसमें बताना है। देखिए अंधे के हाथ लगना कोई चीज़ कहने का मतलब है कि भाग से कोई वस्तु मिल जाता है, लक ने साथ दे दिया। कोई अनपढ़ गंवार होता है, सॉरी नहीं बोलना चाहिए, माफ़ कीजिएगा, लेकिन मान लीजिए समाज में तो है ऐसे, आपके आसपास चाहे भारत के किसी भी कोने में देखिए, जो लोग नहीं पढ़े लिखे होते हैं उन्हें अनपढ़ ही बोलते हैं ना। जो अनपढ़ हो गए हैं, देखिए जो पढ़ा लिखा लोग होते हैं वो जो नहीं पढ़े लिखे होते हैं उनको वो लोग आपस में नहीं लगाते हैं, वो इग्नोर करते हैं, बोलते हैं पढ़ा लिखा नहीं है अपने में, मतलब देखिएगा इग्नोर मतलब होता है ऐसे, वास्तविकता है ये, सच्चाई है। ओके, आप नहीं ठुकरा सकते इसे, हकीकत है। ओके, तो इस तरह का मिलेगा, तो भाग से कोई चीज़ वस्तु मिल जाता है उस सेंस में प्रयोग करते हैं। ओके, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। ओके, सी राइट आंसर हो जाएगा। ओके, आगे देखिए, हथेली पर सरसों नहीं जमती, हथेली पर सरसों नहीं जमती, इसका मतलब क्या है, चलिए बताइए, कमेंट कीजिए कि राइट आंसर क्या होगा। ओके, देखिए हथेली पर सरसों नहीं जमती का मतलब होता है काम के लिए समय चाहिए। ओके, यानी काम के लिए समय चाहिए, जब चाहो तब काम नहीं हो सकता। ओके, इसलिए हथेली पर सरसों नहीं जमती। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा कि आपको डी राइट आंसर हो जाएगा। ओके, डी राइट आंसर हो जाएगा। ओके, आगे देखते हैं, आगे है निन्यानवे के फेर में पड़ना। निन्यानवे के फेर में पड़ना मुहावरे का क्या अर्थ होता है, चलिए कमेंट कीजिए लोग कि इसका राइट आंसर क्या होगा, हम बताते हैं आंसर। ओके, देखिए आंसर बता देते हैं। निन्यानवे के फेर में पड़ना मुहावरे का अर्थ होता है कि चक्कर में पड़ जाना। ओके, आप जानते हैं कि कोई काम मुझसे नहीं होगा, कोई बोलता है ना कि एक दिन धार का मतलब एक दिन धरा जाओ फिर बता देंगे हम। ओके, ऐसा बोलता है लोग। ओके, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, यानी चक्कर में पड़ जाना। ओके, तो राइट आंसर सी हो जाएगा। ओके, जिन लोगों ने सी कमेंट किया उनका बिल्कुल सही है। ओके, आगे देखिए, हिंदी का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? हिंदी का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? तो आपको पता होगा, कमेंट कीजिए लोग, ये तो पढ़े होंगे आप लोग, इजी है, प्रीवियस ईयर में पूछ दिए थे हम। ओके, इससे पहले जो सेट करवाया था ये हो जाएगा पृथ्वीराज रासो को राइट आंसर ये हो जाएगा। ओके, देखिए कहने का मतलब पृथ्वीराज रासो जो है इस, इसको लिखा था किसने? चंद्र बरदाई ने लिखा था। ओके, इसमें पृथ्वीराज चौहान के वीरता के बारे में बताया गया, उन्होंने जो जो युद्ध किया था उनके बारे में बताया गया कि वो कैसे थे, उन्होंने कैसे कैसे अपना शासन चलाया था। ओके, याद रखेंगे सब। उसके बाद देखिए तितली किसकी रचना है? कमेंट कीजिए लोग। तितली एक उपन्यास है, किसकी रचना है? तो देखिए हम इतना हिंट दे देते हैं, 1909 में इसे लिखा है, और जो लिखा है ना वो समझ लीजिए कि भारत के हैं, विदेशी नहीं है। ओके, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए कमेंट कीजिए लोग। तो उर्वर बताइए लोग पहले इसका राइट आंसर क्या होगा? Jaishankar Prasad. Okay, right answer क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। ओके, जयशंकर प्रसाद। जयशंकर प्रसाद की बात करें तो इन्होंने क्या लिखा? 1909 में लिखा था, उर्वशी भी लिखा। ओके, प्रेम पथिक और कामायनी, ये सब याद रखिएगा, पूछा हुआ क्वेश्चन है। ओके, आगे देखिए दो हज़ार सोलह का, दो सोलह बोल रहे हैं, सॉरी माफ़ कीजिएगा, दो हज़ार सोलह, दो हज़ार सोलह का जो है ना ये एग्ज़ाम जो हुआ था उसमें ये पूछा गया। ओके, तो बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड, आप इग्नोर नहीं करेंगे और नोट्स बनाते चलिएगा कितना इंपॉर्टेंट है। प्रीवियस ईयर से आपको पता चलेगा कि क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं। ओके, देखिए निम्नलिखित में से सबसे पहले अपनी आत्मकथा हिंदी में किसने लिखी? निम्नलिखित में से सबसे पहले अपनी आत्मकथा किसने लिखी? चलिए कमेंट कीजिए लोग इसका राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए निम्नलिखित में से सबसे पहले अपनी आत्मकथा राजेंद्र प्रसाद ने सबसे पहले लिखा था। ओके, तो राइट आंसर ए हो जाएगा। जान लीजिए थोड़ा सा इनके बारे में। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की प्रमुख रचना की बात करें तो भारतीय शिक्षा इन्होंने लिखा, गांधी जी की देन, ये सब इनकी प्रमुख रचना है। मेरी आत्मकथा ये भी राजेंद्र प्रसाद ने लिखा था, और एक और इन्होंने लिखा था मेरी यूरोप यात्रा, इन्होंने ही लिखा था। ओके, खादी का अर्थशास्त्र ये भी राजेंद्र प्रसाद ने लिखा है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ओके, PEON वाले देखेंगे, देख लीजिए हिंदी से रिलेटेड है तो पूछ रहा है। ओके, CLERK वाले और STENO के लिए तो खैर रामबाण है। ओके, उसके बाद देखिए अबला जीवन है तुम्हारी यही कहानी, अबला जीवन है तुम्हारी यही कहानी का मतलब क्या है? चलिए कमेंट कीजिए लोग इसका रा-, राइट आंसर क्या होगा।
अबला जीवन है तुम्हारी यही कहानी, आंचल में दूध और आंखों में पानी, इसका मतलब क्या है? तो चलिए बताइए। ये महाभारत जो लोग देखे होंगे इसको आसानी से बता सकते हैं। ओके, राइट आंसर ए हो जाएगा। ओके, ए राइट आंसर हो जाएगा। आपने यशोधारा ये क्या है? काव्य है और मैथिली शरण गुप्त द्वारा रचित प्रसिद्ध काव्य है जिसकी प्रकाशन सन 1933 में हुआ था। ओके, याद रखिएगा। ओके, आगे देखिए, अभी जाना नहीं है, अभी 20 क्वेश्चन और है हिंदी को। ओके, 20 क्वेश्चन और है, इसके बाद पूरा सेट लेकर आए हिंदी का। ओके, कबीर दास की भाषा थी, कबीर दास की भाषा क्या थी? चलिए बताइए लोग कमेंट कीजिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। देखिए कबीर दास की भाषा की बात करें तो इसकी राइट आंसर ये हो जाएगा, साधुकरी हो जाएगा। ओके, साधुकरी। सुनिए, कबीर दास की काव्य भाषा पंचमेल, पंचमेल भी इन्होंने लिखा था। क्वेश्चन पूछता है पंचमेल की खिचड़ी या साधुखरी, दोनों में से कभी कभी इसके बदले पंचमेल दे देगा या कहीं कहीं साधुखरी दे देगा, तो आपको दोनों याद रखना है। ओके, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बीजक भी है इन्हीं का। ओके, इंपॉर्टेंट है, आप देखेंगे। आगे देखते हैं आगे क्या दिया हुआ है। आगे क्वेश्चन अभी और आपको 20 मिलेंगे। ओके, इंपॉर्टेंट है तो आप इग्नोर नहीं करेंगे दोस्त। ओके, कितना इम्पोर्टेंट है आप भी समझ रहे हैं, और जो दोस्त हैं आपको सिर्फ क्या करना है, मेहनत कीजिए दोस्त, पढ़ते रहना है, पढ़ाई से भागना नहीं है, सफलता मिलेगा। आप ठान लीजिए कि लेना है तो लेना है आपको। ओके, किसी भी तरह ले लीजिए, रिजल्ट निकाल लीजिए, क्योंकि देखिए जैसे जैसे उम्र बढ़ेगा आपको पढ़ने का मन नहीं करेगा। आप मिला कर देखिएगा, जैसे जैसे उम्र बढ़ेगा ना आप पढ़ने का मन नहीं करता है, इसलिए अगर जल्दी सिलेक्शन हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है। ओके, आगे देखिए क्वेश्चन रहा आपके डिस्प्ले पर, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए चार विकल्प में से उस विकल्प का चयन करें जो मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। ओके, चारपाई पकड़ना क्या है? चारपाई पकड़ना मुहावरे का क्या अर्थ होता है? राइट आंसर सी हो जाएगा, बीमार पड़ना। ओके, चारपाई पकड़ना बीमार होना, समझ गए। चलिए आगे देखिए, दिए गए शब्द का समानार्थी शब्द का चयन करें। आँख, आँख का समानार्थी शब्द क्या होगा? तो बताइए, इसका राइट आंसर हो जाएगा लोचन। आँख का समानार्थी शब्द लोचन होता है। आँख को लोचन भी बोलते हैं, अक्ष भी बोलते हैं, नयन भी बोलते हैं, नेत्र भी बोलते हैं और चक्षु भी बोलते हैं। ओके, तो आप याद रखेंगे। ओके, आगे देखिए, आगे देखते हैं कि क्या है। दिए गए वाक्यांश के लिए एक सार्थक शब्द का चयन करें। ओके, मरने की इच्छा क्या है? मरने की इच्छा। देखिए मरने की इच्छा वाक्यांश के लिए एक शब्द मुरमसाह का प्रयोग किया जाता है। किसका? मुरमसाह का। ओके, तो राइट आंसर ए हो जाएगा। ओके, समझ गए। उसके बाद है नीचे दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दिए गए विकल्प में से चुनना है। ओके, जिस भूमि में कुछ उत्पन्न न होता हो, जिस भूमि में कुछ उत्पन्न न होता हो उसे क्या कहते हैं? चलिए बताइए। देखिए आपको पता है कि जिस भूमि में कुछ उत्पन्न नहीं होता है उसे ऊसर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ऊसर। ओके, डी नंबर में देखिए दिया हुआ है। ओके, यहाँ पर दिया है उजर, तो उजर को हम क्या बोलते हैं? निर्जन या वीरान बोलते हैं। ओके, और उपजाऊ जो होता है उसको हम उर्वरक बोलते हैं। ओके, समझ गए। आगे देखिए, आगे क्या दिया हुआ है? कृतज्ञ शब्द का विलोम शब्द कौन सा है? कृतज्ञ शब्द का विलोम शब्द कौन सा है? तो देखिए यहाँ पर चार ऑप्शन दिया है, बताना है। देखिए कृतज्ञ का मतलब होता है आभारी होना। ओके, तो इसका विलोम क्या हो, हो जाएगा? कृतज्ञ। ओके, राइट आंसर सी हो जाएगा। ओके, आगे देखिए, दिए गए वाक्यांश के लिए एक सार्थक शब्द दीजिए जिसका दमन करना कठिन हो। जिसका दमन करना कठिन हो उसके लिए हम दुर्दम का प्रयोग करते हैं। ओके, सी राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए। ओके, जिसके समान दूसरा ना हो, क्या होगा इसका राइट आंसर? देखिए जिसके समान दूसरा ना हो, कमेंट कीजिए लोग, जिसके समान दूसरा ना हो अद्वितीय होता है। ओके, राइट आंसर सी हो जाएगा। ओके, आगे देखिए, आगे क्या होगा? जिस पर आक्रमण हो वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए। ओके, आपको पता है जिस पर आक्रमण होता है उसे हम आक्रांत बोलते हैं। ओके, राइट आंसर ए हो जाएगा। ओके, आक्रांत। कितना इंपॉर्टेंट सेशन है देख रहे हैं आप, इसलिए इग्नोर नहीं करना और मेहनत करते रहना। ओके, आगे देखिए, विफल का विलोम शब्द क्या होगा? विफल का विलोम शब्द क्या होगा? चलिए बताइए। देखिए विफल का विलोम होता है सफल। ओके, समझ गए, कुछ नहीं है इसमें। दिए गए शब्द के समानार्थी शब्द का चयन करना है। पर्वत जैसा कौन सा शब्द है इसमें? तो पर्वत जैसा नग, नग मीन्स क्या होता है? पर्वत होता है। राइट आंसर बी हो जाएगा। ओके फ्रेंड, जिन लोगों ने बी कमेंट किया उनका बिल्कुल सही है। आगे देखिए, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए। जो प्राणी जमीन पर रहता है उसे क्या कहते हैं? जो प्राणी जमीन पर रहता है उसे क्या कहते हैं? कमेंट कीजिए। देखिए आंसर, जो प्राणी जमीन पर रहता है उसे थलचर कहते हैं। ओके, राइट आंसर डी हो जाएगा। ओके, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। ओके, पत्र का उत्तर शीघ्र देने की डैश करें। पत्र के उत्तर शीघ्र देने के क्या क्या करें यानी कष्ट करें। ओके, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? कृपा, कृपा या कष्ट। ओके, तो राइट आंसर सी हो जाएगा। ओके, आगे देखिए, आगे देखते हैं क्या दिया हुआ। आगे है चंदायन किस भाषा का काव्य है? चंदायन किस भाषा का काव्य है? तो देखिए चंदायन की बात करें तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अवधी हो जाएगा। ओके, अवधी की भाषा है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है? निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है? तो देखिए वर्षा जो है ये तत्सम शब्द है। ओके, क्या है? वर्षा तत्सम शब्द है। ओके, आगे देखते हैं आगे क्या दिया हुआ है। आगे देखिए, नाक दबाने से मुंह खुलता है, इसका मतलब क्या है मुहावरे का? नाक दबाने से कमेंट कीजिए क्या राइट आंसर हो जाएगा। देखिए नाक दबाने से मुंह खुलता है, इसका मतलब होता है कठोरता से कार्य सिद्ध होता है। ओके, तो राइट आंसर डी हो जाएगा। ओके, जिन लोगों ने डी कमेंट किया उनका बिल्कुल सही है। आगे देखिए, इनमें स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है? इनमें स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है? चलिए बताइए लोग कि राइट आंसर क्या होगा। देखिए स्त्रीलिंग शब्द की बात करें तो इसमें देखिए रचना जो है ये स्त्रीलिंग शब्द है, बाकी सृजन, संपदा, समायोजन ये पुरुष शब्द है। ओके, आगे देखिए उंगली पकड़ के पहुंचना मुहावरे का क्या अर्थ है? देखिए उंगली पकड़ के पहुंचने का मतलब क्या होता है, आप कमेंट कीजिए, आंसर बताते हैं क्या राइट आंसर होगा। देखिए आंसर बताते हैं आप। कहने का मतलब है उंगली पकड़ कर पहुंचना, इसका मतलब होता है धीरे धीरे साहस को बढ़ा देना। ओके, धीरे धीरे साहस को बढ़ने देना। ओके, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। जिन लोगों ने बी कमेंट किया है उनका बिल्कुल सही है। ओके, आगे देखिए आगे क्या दिया हुआ है, इनमें से कौन सा शब्द कमल का पर्यायवाची नहीं है? इनमें से कौन सा शब्द कमल का पर्यायवाची नहीं है? ओके, क्या करना है इसमें आपको पर्यायवाची बताना है। तो आपको पता है डी नंबर में देखिए रसाल जो दिया है ये पर्यायवाची नहीं है, बाकी उत्पल, नलिन, राजीव में क्या होता है, कमल होता है। ओके, हर रोज में कौन सा समास होता है? हर रोज में कौन सा समास होता है, कमेंट कीजिए, बताया हुआ है। ओके, देखिए हर रोज में अभी अभी भाव समास होता है। ओके, राइट आंसर ए हो जाएगा। ओके, जिन लोगों ने ये कमेंट किया उनका बिल्कुल सही। आपको पता है ना कब अभी अभी भाव समास में जो पद होता है वो अवयव के अर्थ की प्रधानता को बतलाता है। ओके, पूरा शब्द क्रिया और विशेषण के अर्थ में प्रयोग होता है। ओके, तो आप याद रखेंगे यथारुचि, बेकाम, बेशरम, बतौर, आजन्म या बारंबार। ओके, इस सेंस में प्रयोग करते हैं। ओके, समझ गए। आगे देखिए, आगे है राजन द्वारा किताब पढ़ी जाती है, इस वाक्य में वाच्य क्या है? राजन द्वारा किताब पढ़ी जाती है। देखिए राजन द्वारा जो किताब पढ़ी जाती है इसमें जो वाच्य है आपका कर्मवाच्य है। क्यों है तो समझिए, बताते हैं। कर्मवाच्य क्रिया के उस रूपांतरण को कहते हैं जिससे ज्ञात होता है कि वाक्य का उद्देश्य क्रिया का कर्म है। किसका? क्रिया का कर्म। ओके, और कर्मवाच्य में कर्ता के आगे से द्वारा कारक चिन्ह लगा रहता है, से द्वारा कारक चिन्ह लगा रहता है, याद रखिएगा। लेकिन कर्म के आगे कारक चिन्ह नहीं लगा रहता है। बिना कर्ता के भी कर्मवाच्य के वाक्य बनते हैं, याद रखेंगे। क्या कहेंगे आप? बिना कर्ता के भी कर्मवाच्य के वाक्य बनते हैं। उदाहरण के क्या बोलेंगे? उदाहरण में पत्र भेज दिया गया। ओके, पत्र भेज दिया गया। ओके, तो लेकिन राइट आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा। ओके फ्रेंड, तो फ्रेंड ये था हमारा आज का ज़बरदस्त सेशन। उम्मीद करते हैं आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो आप अपने दोस्तों के पास शेयर करेंगे और चैनल पर नए होंगे तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन जो नोटिफिकेशन होगा उसे ऑन कर दीजिएगा ताकि 30 मिनट पहले वीडियो चालू होने से पहले आपके पास पहुंच जाए और इसका लाभ ले लें। ओके फ्रेंड, टेलीग्राम पर इसका पीडीएफ पीडीएफ भेज दिया गया है, आप वहां से इसका पीडीएफ ले सकते हैं। ओके, और पढ़ाई कीजिए, मन लगाकर पढ़ाई कीजिए, सफलता जरूर मिलेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर। ओके, और अपना ख्याल रखें, सुबह उठे, पढ़ाई कीजिए और पेरेंट्स का रिस्पेक्ट कीजिए।